स्वागत है आपका Aditya motoride में और आज हम बात करेंगे आठ upcoming bikes के बारे में जो 2024 में इंडियन मार्केट में LAUNCH होने वाली है। इस वीडियो में आपको इन BIKES की प्राइसिंग पता लग जाएगी, इन BIKES में आपको क्या फीचर्स मिलेंगे वो आपको पता लग जाएगा और कैसी ये BIKES दिखती हैं, कैसा आपको लुक्स एंड डिज़ाइन मिलता है वो भी आपको आज की इस वीडियो में पता लग जाएगा। इसलिए आप वीडियो को एंड तक देखिए। और यहाँ पर मैंने इस वीडियो का लाइक एम रखा है 150 लाइक्स का, तो आप जल्दी से जल्दी इस वीडियो पर 150 लाइक्स कर दो। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है Honda M S X one twenty five. वैसे तो ये एक कम्यूटर बाइक है, लेकिन आप इस बाइक को एक नेकेड स्ट्रीट फाइटर 125 सीसी की बाइक भी रिकमेंड कर सकते हो, क्योंकि आपको इस बाइक में जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार मिल जाता है। और ये बाइक उन लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया रहेगी जिनका बजट कम है, क्योंकि इस बाइक की कीमत रहेगी अस्सी हज़ार रुपये। हालांकि ये जो बाइक है ना, ये होंडा नावी की तरह ही है, लेकिन इसमें आपको जो फीचर्स हैं, जो प्रीमियमनेस है, वो आपको होंडा नावी से बहुत ही अच्छी मिल जाती है। बात करते हैं इसके लुक्स की, तो बहुत ही स्पोर्टी लुक्स एंड डिज़ाइन आपको इस बाइक में दिया जाता है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो सामने यहाँ पर आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी, आपको यहाँ पर बल्ब इंडिकेटर्स मिलेंगे और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट दी जाएगी। बाइक के इंजन की बात करें तो यहाँ पर आपको दिया जाता है 124 सीसी का single cylinder air cooled engine, जिसमें आपको 10 bhp की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर इस बाइक में आपको 4 मिल जाते हैं। इसमें आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल दिया जाता है जो कि छोटा सा है। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन दिए जाते हैं और यहाँ पर सामने आपको डिस्क ब्रेक भी दिया जाएगा और पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलता है और सिंगल चैनल एबीएस आपको इस बाइक में दिया जाएगा। अब अगर बात करें कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो मई 2024 में ये बाइक इंडियन मार्केट में LAUNCH होने वाली है। नंबर टू पर आती है Yamaha M T one twenty five. M T one twenty five बहुत ही जल्द भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। बाइक की प्राइसिंग यहाँ पर चालू होगी एक लाख बीस हज़ार रुपये से, मतलब इतने तकरीबन ही आपको ये बाइक की प्राइसिंग मिलने वाली है। जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो यहाँ पर आपको आइडेंटिकल मिलेगा एम टी फिफ्टीन की तरह ही, बस यहाँ पर आपको थोड़े बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस इस बाइक में देखने को मिलेंगे। जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो आपको सेम ही मिलेगा और जो इलेक्ट्रिकल सेटअप है वो भी यहाँ पर आपको सेम ही मिलने वाला है। बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में, तो यहाँ पर आपको दिया जाएगा वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder oil cooled engine, जिसमें आपको 14 bhp की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 दिए जाएंगे। बाइक में आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल दिया जाएगा, डुअल चैनल एबीएस यहाँ पर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, यामाहा की एडवांस टेक्नोलॉजी आपको इस बाइक में मिलेगी और जो बिल्ड क्वालिटी वो आपको बहुत ही बढ़िया ऑफर की जाएगी। सामने आपको मिलेगा टेलीस्कोपिक सस्पेंशन और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन दिया जाएगा। अब अगर बात करें कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में LAUNCH हो जाएगी, तो जून 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाली है। नंबर थ्री पर आती है K T M Duke one twenty five facelift. Duke one twenty five का फेसलिफ्ट बहुत ही जल्द भारतीय बाजार में LAUNCH होने वाला है और जो लुक्स एंड डिज़ाइन अब आपको इस बाइक में दिया जाएगा वो पहले के मुकाबले काफ़ी किलर है और बहुत ही शानदार अब ये बाइक देखने में लगती है। इस बाइक की कीमत रहेगी दो लाख रुपए। हाँ, हालांकि दो लाख रुपए महंगा है, लेकिन आप क्या करें, आपको जो प्रीमियमनेस है वो भी इस बाइक में बहुत ही शानदार दी जाती है। बात करते हैं इसके लुक्स की, तो बहुत ही शानदार, बहुत ही एग्रेसिव और एक बहुत ही स्टाइलिश स्पोर्टी डिज़ाइन आपको इस बाइक में दिया जाने वाला है।
बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप मिलेगा, एलईडी इंडिकेटर्स और एलईडी टेल लाइट आपको इसमें ऑफर की जाएगी। इस बाइक के इंजन की बात करें तो यहाँ पर आपको दिया जाएगा 124 सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 14.5 bhp की पावर और 12 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः दिए जाएंगे। बाइक में आपको फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल दिया जाएगा, डुअल चैनल एबीएस प्रोवाइड किए जाएंगे, नए एलॉय व्हील्स का आपको पैटर्न यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन दिया जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी तो मई के एंड तक ये बाइक कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर फोर पर आती है Honda C B R five hundred R. जब से Aprilia R S four five seven Indian market में लॉन्च हुई है तब से सभी बाइक ब्रांड्स ने सोच लिया है कि हायर सीसी की बाइक्स को इंडियन मार्केट में उतारा जाएगा, क्योंकि दोस्तों 400 से 500 सीसी की बाइक लेना आजकल नॉर्मल हो गया है INDIA में, हर कोई इस सेगमेंट को अफोर्ड कर लेता है। तो ये जो बाइक है ये बहुत ही जल्द भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। इस बाइक की कीमत रहेगी चार लाख रुपए और चार लाख रुपए के हिसाब से जो यहाँ पर आपको लुक्स मिलता है वो बहुत ही एग्रेसिव आपको यहाँ पर दिया जाता है। किलर, स्टाइलिश और एरोडायनेमिकली डिज़ाइन आपको ये बाइक मिल जाती है। इसके इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो यहाँ पर सामने आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स का सेटअप दिया जाता है, जिनकी जो ब्राइटनिंग है, जो आपको विजिबिलिटी है वो बहुत ही बेहतरीन मिल जाती है। एलईडी इंडिकेटर्स यहाँ पर आपको ऑफर किए जाते हैं और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट दी जाती है। बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में तो यहाँ पर आपको दिया जाता है 471 सीसी का D O H C twin cylinder B S six engine, जिसमें आपको 47.5 bhp की पावर और 43 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाते हैं। बाइक में फ्रंट में आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलते हैं और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिलता है। डुअल डिस्क ब्रेक और डुअल चैनल एबीएस में आपको ये वाली बाइक मिलती है। और इनमें आपको जो फीचर्स है ना ब्रेकिंग को लेकर वो आपको हायर लेवल के मिलते हैं, तो ब्रेकिंग को लेकर तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको इस बाइक में दिया जाएगा। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी तो जून 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर फाइव पर आती है हीरो एक्सपल्स 440। ये जो बाइक है ये एक एडवेंचर बाइक रहेगी जिसकी कीमत रहेगी दो लाख रुपए। हालांकि सबको लग रहा था कि हीरो यहाँ पर 210 सीसी की एडवेंचर बाइक निकालेगा, लेकिन दोस्तों कब तक ही हीरो कंपनी छोटे सीसी की बाइक्स को निकालेगी, क्योंकि जहाँ तक देखा जाए तो जो एडवेंचर बाइक्स होती है ना उनमें यहाँ पर बड़ा इंजन दिया जाता है और अगर हीरो के पास पहले से ही एक 440 सीसी का इंजन है तो वो क्यों नहीं एक एडवेंचर बाइक में इस इंजन को उतारेंगे जो कि उन्होंने मैवरिक में उतारा है। तो आपको नया इंजन के साथ में हीरो एक्सपल्स की मिलने वाली है बाइक। बात करते हैं इसके लुक्स की, तो आपको जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार दिया जाएगा। एडवेंचर बाइक के हिसाब से जो लुक्स दिया जाता है वही आपको दिया जाएगा ताकि ये रोड्स पर अच्छे से चल सके और यहाँ पर जो इलेक्ट्रिकल सेटअप है उनकी जो विजिबिलिटी जो फंक्शनिंग है वो भी यहाँ पर आपको अच्छी ऑफर की जाएगी। बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में, तो यहाँ पर आपको दिया जाएगा 440 सीसी का सिंगल सिलेंडर बी इंजन जो कि लिक्विड कूल रहेगा। यहाँ पर आपको 27 bhp की पावर और 36 न्यूटन मीटर का टॉर्क दिया जाएगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिलेंगे। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दिए जाएंगे और पीछे आपको ट्विन शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन दिया जाएगा। डुअल डिस्क ब्रेक और डुअल चैनल एबीएस में आपको ये बाइक ऑफर की जाएगी। बात करते हैं इस बाइक के लॉन्च डेट की, तो दोस्तों ये जो बाइक है ये जून 2024 में कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी। नंबर सिक्स पर आती है कीवे R K F one twenty five. R K F one twenty five एक naked street fighter sports bike है जिसकी प्राइसिंग रहेगी एक लाख रुपए। जो बाइक का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो यहाँ पर आपको बहुत ही स्पोर्टी और एग्रेसिव मिल जाता है। इसके इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी, एलईडी इंडिकेटर्स और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट ऑफर की जाएगी। बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में, तो यहाँ पर आपको दिया जाएगा 125 सीसी का single cylinder liquid cooled engine जिसमें आपको 15 bhp की पावर और 13 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः दिए जाएंगे। बाइक में आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल दिया जाएगा, सामने आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन दिए जाएंगे और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन दिया जाएगा। सिंगल चैनल एबीएस और डुअल डिस्क ब्रेक आपको इस बाइक में ऑफर किए जाएंगे। अब अगर बात करें कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो मई 2024 में ये बाइक भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर सेवन पर आती है Yamaha X S R one twenty five. X S R one twenty five एक नियो रेट्रो बाइक है जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आएगी। बाइक की कीमत रहेगी एक लाख बीस हज़ार रुपये। जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो यहाँ पर आपको सिंपल मिलता है, लेकिन सिंपल लुक्स में भी ये बाइक देखने में बहुत ही शानदार लगती है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलेगी, बल्ब इंडिकेटर्स और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट ऑफर की जाएगी। बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में, तो यहाँ पर आपको दिया जाएगा 124 सीसी का oil cooled single cylinder B S six engine जिसमें आपको 14 bhp की पावर और 13 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः दिए जाएंगे। बात करते हैं इस बाइक के फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिजिटल मीटर दिया जाएगा, अपराइट हैंडल बार मिलेगा तो किसी भी तरह का बैक पेन आपको नहीं होगा राइड करते समय। डुअल डिस्क ब्रेक और सिंगल चैनल एबीएस आपको इस बाइक में दिए जाएंगे। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन दिया जाएगा। अब अगर बात करें कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो जून 2024 में ये बाइक भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर एट पर आती है Honda C B one fifty R. C B one fifty R एक naked street fighter sports bike है जिसकी प्राइसिंग रहेगी एक लाख साठ हज़ार रुपये और इस कीमत में आपको बहुत ही शानदार बाइक यहाँ पर होंडा कंपनी देने वाली है। जो लुक्स है वो आपको बहुत ही शानदार मिल जाता है। इसके इलेक्ट्रिकल्स की बात करें तो सामने आपको एलईडी हेडलाइट्स मिलती है, एलईडी इंडिकेटर्स और पीछे आपको एलईडी टेल लाइट ऑफर की जाती है। बात करें इस बाइक के इंजन के बारे में तो यहाँ पर आपको दिया जाता है 149 सीसी का liquid cool single cylinder B S six engine जिसमें आपको 20 bhp की पावर और 14 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाते हैं। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल दिया जाता है।
डुअल चैनल एबीएस यहाँ पर आपको ऑफर किए जाते हैं। सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलते हैं और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन दिया जाता है। सेवनटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स यहाँ पर आपको दिए जाते हैं और जो बाइक में जो लुक्स है ना वो तो आपको बहुत ही अच्छा दिया ही जाता है। अब अगर बात करें कि ये बाइक कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च की जाएगी तो दोस्तों जून 2024 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। बाकी आप कमेंट करके बताओ कि इन आठ BIKES में से कौन सी बाइक यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.